Hello everyone, you are welcome to wireless era. And आप देख सकते हैं थंबनेल देख के अगर आए होंगे तो AKTU syllabus 2024 एंड 25 के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। Specially I am talking about electrical engineering. तो देखिए, जो थर्ड सेमेस्टर होता है बहुत ही इंपॉर्टेंट सेमेस्टर होता है lateral entry के लिए, क्योंकि इनका न्यूली एडमिशन होता है और जो उनके साथ लीनियर होते हैं उनके लिए थर्ड सेमेस्टर होता है। तो उनको पहले से जानकारी होती है syllabus क्या होता है। और हम जो होता है जो भी लेटरल से आते हैं वो डायरेक्ट डिप्लोमा करने के बाद होते हैं, तो उनके लिए थोड़ा दिक्कत होता है। तो अकॉर्डिंग टू मी अगर आप syllabus पहले से जानते हैं सेकेंड ईयर थर्ड सेमेस्टर का, तो आपके लिए एग्ज़ाम देना थोड़ा आसानी हो जाएगा। तो चलिए इस वीडियो कंटिन्यू करते हैं। तो देखिए, आप भी AKTU जो AKTU का साइट है वहाँ से जाके आप syllabus डाउनलोड कर सकते हैं। तो वहाँ से हमने doctor A P J Abdul Kalam, जिसे AKTU हम कहते हैं, उन उसका हमने ये syllabus डाउनलोड किया है जो इलेक्ट्रिकल सेकेंड ईयर है। तो देख सकते हैं अभी मतलब सेकेंड ईयर जो चल रहा है ट्वेंटी टू थाउजेंड ट्वेंटी टू में syllabus आपका मतलब चेंज हुआ था, तो उसके अकॉर्डिंग ही हम आपका इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का जो syllabus है उसको डिस्कस करने वाले हैं फॉर सेकेंड ईयर। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम आपको समझाना चाहते हैं कितने सब्जेक्ट होते हैं और कैसे एग्जाम में मार्क्स आपका डिस्ट्रीब्यूट होते हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पर लिखा है थर्ड सेमेस्टर, यहाँ पे सीरियल नंबर है, सब्जेक्ट कोड होता है, सब्जेक्ट होता है, टाइप, कैटेगरी, तो ये सब है। यहाँ सब सबसे पहले आपको बताना चाहते हैं ये थर्ड सेमेस्टर होता है। थर्ड सेमेस्टर में सिक्स सब्जेक्ट आपको पढ़ने होंगे। कितने सब्जेक्ट? सिक्स सब्जेक्ट पढ़ने होंगे। और जो भी आप अगर लेटरल से आएंगे तो केवल और केवल एक सब्जेक्ट होगा वो आपको मतलब जो आप डिप्लोमा में पढ़े हैं वो सिमिलर मिलेगा। अदरवाइज जो पांच सब्जेक्ट होते हैं वो बिल्कुल डिफरेंट होंगे। तो आप समझ सकते हैं कि कितना आपके लिए दिक्कत होगा। तो अगर आप syllabus नहीं समझेंगे तो बहुत दिक्कत हो जाएगा। अगर मैं अपनी आप मतलब हम हम lateral entry में 2023 में एडमिशन लिए थे, हमारे समय एक महीना बाद एडमिशन हुआ था, पहले से क्लासेस चल रही थी और हम लोगों का एडमिशन जो है वन मंथ आफ्टर हुआ था। तो वहाँ तक आधा syllabus मतलब अप्रॉक्स दो चैप्टर हर सब्जेक्ट में पढ़ा दिया गया था, तो हमारे लिए थोड़ा दिक्कत हुआ था। लेकिन आप लोगों का अभी लगता है क्लासेस भी स्टार्ट हो जाएंगी तो कोई ज़्यादा ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा। लेकिन फिर भी आप जानते हैं कि अगर आप syllabus जानते हैं तो किसी भी सब्जेक्ट में इंटरेस्ट लाना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, अगर आप उसके बारे में जानते हैं तो। तो चलिए हम syllabus के बारे में डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले हमने जैसे बताया आपके पास छः सब्जेक्ट होते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहला सब्जेक्ट होगा वो साइंस बेस्ड ओपन इलेक्टिव, मतलब ये इलेक्टिव सब्जेक्ट आते हैं जिसमें दो सब्जेक्ट होते हैं। किसी कॉलेज में ये मतलब जो इलेक्टिव सब्जेक्ट होते हैं वो थर्ड सेम में चलता है, किसी सब किसी कॉलेज में थर्ड फोर्थ सेमेस्टर में चलता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो साइंस बेस्ड इलेक्टिव सब्जेक्ट है इसमें आपको पढ़ना होगा। तो हमारे जो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग होते हैं वो मैथ फोर पढ़ते हैं। तो कुछ कुछ मतलब कॉलेज में मैथ फोर पढ़ाया जाता है, कुछ कॉलेज में मतलब थर्ड सेमेस्टर में, कुछ सेमेस्टर कुछ कॉलेज में फोर्थ सेमेस्टर में। तो हम अगर आप rec sonbhadra में आएंगे तो यहाँ पे जो है थर्ड सेमेस्टर में पढ़ाया जाता है मैथ फोर। देखिए कैसे होता है। सबसे पहले हमने बताया था कि जो भी आप इंटरनल में नंबर लाएंगे जो यहाँ पे आप देख सकते हैं सेशनल जो कंपोनेंट है, जो आप सीटी होगा ट्वेंटी मार्क्स का, सीटी में जितना नंबर लाएंगे उतना ही एक्योर आप मतलब एक्यूरेट आपको इंटरनल मिलने वाला है। तो इसीलिए हम आपको ये syllabus पहले ही बता रहे हैं कि आप पहले से ही अपने syllabus के बारे में मतलब जागरूक हो जाइए। और सीटी जो होगा क्लास टेस्ट, उसमें देखिए यहाँ पर लिखा है क्लास टेस्ट, क्लास टेस्ट में अधिक से अधिक नंबर लाने का कोशिश कीजिए, क्योंकि जितना नंबर लाएंगे उतना ही आपको नंबर मिलने वाला है। और यहाँ पे है असाइनमेंट, देखिए असाइनमेंट का दस नंबर, टोटल इंटरनल तीस नंबर का होता है, बीस नंबर सीटी का, दस नंबर असाइनमेंट का। तो यहाँ से इंटरनल आपको लाना ही लाना होगा, क्योंकि देखिए डिप्लोमा नहीं है। अगर lateral के लिए हम बात करें तो डिप्लोमा नहीं है कि आपका अगर टीचर से अच्छा बनता है तो आपको अच्छा इंटरनल मिलेगा। यहाँ पे जितना सीटी में लाएंगे उतना ही आपको इंटरनल मिलने वाला है। तो पहला सब्जेक्ट तो हो गया ओपन मैथमेटिक्स, मैथमेटिक्स फोर। सभी syllabus को हम डिस्कस करेंगे डिटेल में, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए। देखिए यहाँ पे जो होता है, जो आप डिप्लोमा में इसमें आ, सभी सब्जेक्ट का क्रेडिट होता है। जैसे यहाँ पे देखिए क्रेडिट, क्रेडिट लिखा है, जो मैथ है वो चार क्रेडिट का होता है। मतलब चार क्रेडिट मीन्स अगर आप सौ में चार क्रेडिट का है, सौ नंबर का पेपर होगा, तो मतलब ये क्रेडिट के हिसाब से पच्चीस नंबर एक क्रेडिट के लिए, पच्चीस नंबर एक क्रेडिट के लिए, ऐसे ही पच्चीस पच्चीस से बांटा गया है। तो ये क्रेडिट होता है, जिसका क्रेडिट अधिक होता है, अगर इस सब्जेक्ट में जो चार चार क्रेडिट का है, अगर उसमें अधिक नंबर आता है तो आपका एस जी पी ए बनता है। देखिए इसमें एस जी पी ए बनता है, हर सेमेस्टर में आपका एस जी पी ए बनेगा और फाइनल सेमेस्टर जब आप देंगे तो सी जी पी ए बनेगा। तो जितना जैसे आपका देखिए नंबर अधिक हो गया, मान के चलिए मेरा आठ सौ शायद सत्रह अठारह नंबर है, eight point four C G P A third semester में। जैसे मेरे एक दोस्त का आठ सौ आई थिंक पाँच नंबर या सात नंबर है, उसका एट पॉइंट फोर सिक्स बन गया। तो यहाँ से उसका नंबर कम है लेकिन सी जी पी अधिक बन रहा है। कैसे? क्योंकि उसका जो है ये जो मतलब कोर सब्जेक्ट है, जिसमें जो चार सब्जेक्ट क्रेडिट सब्जेक्ट है, उसमें उसका नंबर अधिक आ गया। अगर उसमें नंबर अधिक आ गया तो आपका सी जी पी अधिक बन जाएगा। तो इसीलिए जो btech होता है डिप्लोमा के syllabus से बहुत ही डिफरेंस होता है। इसीलिए हम सोच रहे हैं कि आपको syllabus का पहले ही जानकारी दे दें, जिससे आप जो आपका फोर क्रेडिट का सब्जेक्ट है उस पर ज़्यादा ध्यान दें और नंबर ज़्यादा लाने की कोशिश करें। देख सकते हैं सबसे पहला सब्जेक्ट जो होता है मैथ फोर, मैथ फोर जो होता है सौ नंबर का होता है। जो आपका एक्सटर्नल होगा सत्तर नंबर का, इंटरनल तीस नंबर का होगा, ठीक है। उसके बाद जो होता है फिर से ये भी इलेक्टिव सब्जेक्ट है, यूनिवर्सल ह्यूमन वैल्यू और प्रोफेशनल एथिक या टेक्निकल कम्युनिकेशन। देखिए इसमें से किसी कॉलेज में ये पहले पढ़ाया जाएगा, किसी कॉलेज में ये पढ़ाया जाएगा। तो हमारे कॉलेज में सोनभद्र की हम बात करें तो उसमें टेक्निकल कम्युनिकेशन आता है थर्ड सेमेस्टर में, और ये जो होता है तीन क्रेडिट का होता है। जैसे इसमें भी तीस नंबर का इंटरनल, सत्तर नंबर का क्या हो जाएगा एक्सटर्नल, ठीक है। वैसे ही तीसरा सब्जेक्ट होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड थ्योरी, ये जो है चार क्रेडिट का है, वैसे ही इंटरनल तीस और एक्सटर्नल सत्तर, तो चार क्रेडिट का आप समझ सकते हैं। ये हो गया मैथ और ई एम एफ टी मतलब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड थ्योरी। उसके बाद ये भी चार क्रेडिट का है ई I am, मतलब हम electrical instrumentation and measurement diploma में पढ़ते हैं। और हमने बोला ना कि एक ही सब्जेक्ट आपको मतलब कॉमन मिलेगा, यही जो एक सब्जेक्ट आपको कॉमन मिलेगा जो आप वहाँ पर पढ़े हुए हैं, ई I am, ये भी सब चार क्रेडिट का होता है। देखिए इसमें नंबर लाना आपके लिए आसान होगा। तो ई I am हो गया। और पांचवा सब्जेक्ट की बात करें तो पांचवा बेसिक सिग्नल सिस्टम, देख सकते हैं ये भी आपके लिए नया है, ये भी सौ मार्क्स का होगा। इसमें सिग्नल सिस्टम के बारे में पढ़ना है, बिल्कुल नया सब्जेक्ट। उसके बाद एक आएगा साइबर सिक्योरिटी, साइबर सिक्योरिटी या पाइथन प्रोग्रामिंग। देखिए अगर यहाँ की बात करें rec sonbhadra की, तो यहाँ पे साइबर सिक्योरिटी थर्ड सेमेस्टर में और फोर्थ सेमेस्टर में पाइथन। आप समझ सकते हैं आपका पाइथन जो है पाइथन प्रोग्रामिंग वो कंप्यूटर साइंस आईटी का सब्जेक्ट है, लेकिन मतलब एक बेसिक इन्फॉर्मेशन के लिए इसमें भी हमें पढ़ना पड़ता है। तो आप समझ सकते हैं कोडिंग के सब्जेक्ट भी हमें पढ़ने पड़ेंगे। तो ये जो होता है सबसे कम क्रेडिट दो क्रेडिट का होता है। टोटल ट्वेंटी फाइव क्रेडिट का आपका थर्ड सेमेस्टर होता है, जिसमें जो ये आपके वर्कशॉप होते हैं या जो मतलब प्रैक्टिकल होते हैं, लैब होते हैं, वो एक एक क्रेडिट के होते हैं। तो आपको ये जो तीन सब्जेक्ट हैं, जैसे मैथ हो गया, math four, E M F T और E I M means electrical measurement and instrument, इसमें अधिक से अधिक नंबर लाने की कोशिश कीजिए, जिससे आपका सी जी पी ए जो है वो एस जी पी ए जो है अच्छा बने। तो अब चलिए थोड़ा syllabus के बारे में हम आ, बात कर लेते हैं। देखिए <laughs> इतने में ही बहुत ज़्यादा टाइम हो गया और टाइम ज़्यादा हो जाता है तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक नहीं देखते हैं। तो हम स्पेशली मतलब उतना ज़्यादा नहीं बताएंगे, बस आपको एक ओवरव्यू दे रहे हैं कि कैसा syllabus होता है और syllabus में क्या-क्या पढ़ना होता है। चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड थ्योरी, जो कि चार क्रेडिट का है। तो इसमें हम बात करते हैं, देखिए बिल्कुल न्यू सब्जेक्ट है, इसमें यूनिट वन जो है, मतलब हर सब्जेक्ट में पाँच यूनिट होते हैं। तो जो यूनिट वन होता है उसमें बेसिकली हमें वेक्टर, वेक्टर का एडिशन सब्ट्रैक्शन, फिर से लाइन इंटीग्रल, डेल ऑपरेटर, ये बिल्कुल न्यू आएगा। मतलब आप जब पढ़ेंगे ना लेटरल से आएंगे, आपके लिए बहुत ही मतलब डिफरेंट सब्जेक्ट होने वाला है। मतलब शुरू में तो समझ ही नहीं आएगा, बहुत ही दिक्कत होता है इसको समझने में यूनिट फर्स्ट। वैसे ही यूनिट सेकंड भी थोड़ा मतलब फिजिक्स से रिलेटेड है, जब आपने फिजिक्स में पढ़ा है मैक्सवेल इक्वेशन जो भी है, लेकिन मैक्सवेल इक्वेशन जो आपने ट्वेल्थ में पढ़ा है उससे थोड़ा मतलब ज़्यादा है और थोड़ा डीपली है। अगर यूनिट थ्री की देखिए हम डिटेल syllabus की बात नहीं करना है, क्योंकि अगर syllabus की डिटेल बात करने के लिए तो बीस मिनट से अधिक वीडियो बना जा, बन जाएगा और जो कि आप लोग देखेंगे नहीं, और मेरे वीडियोस का रिटेंशन जो होगा ख़राब होगा। तो I don't want को मेरा वीडियो रिटेंशन ख़राब हो, बस एक ओवरव्यू दे रहा हूँ कि आपका syllabus कैसा होता है। आप syllabus डाउनलोड कर सकते हैं AKTU के आ, मतलब वेबसाइट से, वहाँ से एक एक चीज़ पढ़ सकते हैं और जो ना समझ में आए आप पूछ सकते हैं। तो यूनिट थर्ड जो होता है वो मैग्नेटिक फील्ड से रिलेटेड होता है, जिसमें एम्पियर सर्किटल लॉ ये पढ़ना है जो आपने फिजिक्स में पढ़े होंगे ट्वेल्थ में और डिप्लोमा में, लेकिन यहाँ पे थोड़ा डीपली है, बार बार कह रहा हूँ। उसके बाद यूनिट फोर की बात करें तो यूनिट फोर में भी मैग्नेटिक सर्किट से रिलेटेड है, और लास्ट यूनिट फाइव जो है वो वेव से रिलेटेड है, जिसमें वेव के बारे में पढ़ेंगे, और ये भी बहुत ही मतलब बड़ा चैप्टर होता है। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड थ्योरी मतलब बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ज़्यादा मतलब कंफ्यूजिंग टॉपिक है। उसके बाद हम दूसरे सब्जेक्ट की बात करें तो दूसरा सब्जेक्ट देखिए कौन सा रहा है, ई I am, जो कि इलेक्ट्रिकल मेजरमेंट एंड इंस्ट्रूमेंटेशन है, जी, जिसमें कि आपको आ, पहला चैप्टर जो है इलेक्ट्रिकल मेजरमेंट एंड इंट्रोडक्शन, जिसमें कि आपको डैम्पिंग क्या होता है, फिर से इलेक्ट्रोस्टैटिक क्या होता है, वैसे ही जो पी एम एम सी और आयरन टाइप तो आपने वाट मीटर वोल्ट मीटर पढ़ा था वही है, इसमें कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा। सिंगल फेज डायनामोमीटर वही सब पढ़ना है। यूनिट थर्ड जो है पोटेंशियोमीटर के बारे में पढ़ना है। ब्रिज, जो कि देखिए ब्रिज जो है वो डिप्लोमा में नहीं था, इसमें ब्रिजेज हैं, तो ब्रिजेस के मतलब डेरिवेशन करने पड़ेंगे लंबे लंबे।
बहुत मतलब दो दो पन्ने के होते हैं, तो उसको पढ़ना पड़ेगा। फिर से यहाँ पे जो चौथा चैप्टर होता है सी आर ओ के बारे में आएगा, सी आर ओ के बारे में पढ़ेंगे। फिर से इसमें सी टी पी टी का डेरिवेशन जो कि उसमें नहीं था डिप्लोमा में, यहाँ पढ़ना पड़ेगा। बस यही है कि जो आप ई I am diploma में पढ़े थे इसमें जो है थोड़ा ज़्यादा ब्रीफ में है, ठीक है। तो ये आप पढ़ सकते हैं डाउनलोड करके। उसके बाद बेसिक सिग्नल सिस्टम की बात करें, ये बिल्कुल ही आपके लिए नया सब्जेक्ट होगा, जिसमें कि आप लेप्लास ट्रांसफॉर्म, फोरियर ट्रांसफॉर्म जो कि आप पढ़े नहीं होंगे, मतलब डिप्लोमा में तो आप पढ़े ही नहीं होंगे, आपके लिए बिल्कुल न्यू सब्जेक्ट होगा। देखिए एनालॉगस क्या होता है, time signal, frequency domain, Laplace transform, Fourier transform, ये आपके लिए बहुत ही नया होगा। लेकिन बहुत ही अच्छे से आपको, अगर आप सोनभद्र में आएंगे तो हमारे एक टीचर हैं जो बहुत ही अच्छे से आपको पढ़ाएंगे। तो बस यही है तीन स-, तीन मतलब जो कोर सब्जेक्ट है इसका syllabus दिया हुआ है। और जो ये आपका तीन सब्जेक्ट बचे आपको दिखा दे रहे हैं, तीन सब्जेक्ट जो ये बचे हैं मैथ, इसका syllabus आपको डाउनलोड करना पड़ेगा स्पेशली क्योंकि इलेक्टिव सब्जेक्ट है। फिर से टेक्निकल कम्युनिकेशन का भी आप syllabus पे जाइए AKTU का, वहाँ से स्पेशली इसका अलग से मतलब डाउनलोड करना पड़ेगा। और जो ये पाइथन प्रोग्रामिंग या साइबर सिक्योरिटी है इसका भी अलग से डाउनलोड करना पड़ेगा। डाउनलोड कीजिए और इसका syllabus पढ़िए। आपको syllabus के बारे में हमने ओवरव्यू दिया कि कैसे आपका इंटरनल होता है, इंटरनल तीस नंबर का होता है, एक्सटर्नल जो होता है सत्तर नंबर का होता है। तो सत्तर, तीस और सौ नंबर का एग्ज़ाम होता है और जिसमें अधिक नंबर आएंगे उसके अकॉर्डिंग ही आपका क्रेडिट के अकॉर्डिंग ही आपका एस जी पी ए बनता है। तो try to score good marks in those subject who have a good credit, more credit than other subject. So lastly मैंने थर्ड सेमेस्टर जो आपका है, थर्ड सेमेस्टर का जो सिक्स सब्जेक्ट है उसको हमने कवर करने की कोशिश की है। तो जहाँ भी आपको अगर समझ में ना आया, कुछ डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट में पूछ सकते हैं। Thank you.